में हम बात करने वाले हैं Bihar Shikshak Bharti के संबंध में जो भी latest update हैं। तो सबसे पहले जिस साथी ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक अवश्य कर दे। चलिए बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने पहले से ही बता रखा था कि Bihar Shikshak Bharti की अंतिम तिथि अवश्य बढ़ेगी, क्योंकि शुरुआती तौर में इसमें बहुत स्लोली स्लोली आवेदन हुए हैं, इसीलिए एक आशा थी कि इसकी अंतिम तारीख अवश्य बढ़ेगी। जैसा कि नोटिस भी जारी कर दिया गया है बीपीएससी द्वारा, यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं। बिहार लोक सेवा आयोग, यहाँ पर विज्ञापन संख्या छब्बीस दो हज़ार तेईस प्राथमिक माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय में शिक्षक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा, यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं नीचे दिया गया है। विज्ञापन संख्या अट्ठाईस दो हज़ार तेईस प्राथमिक माध्यमिक एवं विद्यालय शिक्षक नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम तिथि क्या थी? बारह सात दो हज़ार तेईस को विस्तारित करते हुए पंद्रह सात दो हज़ार तेईस की जाती है, यानी अंतिम तिथि आपकी बढ़ा दी गई है, बारह सात से पंद्रह सात कर दी गई है। चलिए दोस्तों, दूसरी सूचना निकल के आ रही है, जो Bihar Shikshak Bharti है उसमें ओटीआर जो सिस्टम है लागू कर दिया गया है। ज़्यादातर आप जो आयोगों में है ओटीआर सिस्टम लागू किया जा रहा है, यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं। अतुल प्रसाद ये जो है बीपीएससी के चेयरमैन हैं, इन्होंने यहाँ पर बताया है soon we will be launching the OTR यानी one time registration system for all our examinations our exams other than TRE। तो यहाँ पर बताया गया है कि जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन यानी आपको एक बार ही रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, उसके बाद जब भी आप आवेदन करेंगे तो आपका उसी रजिस्ट्रेशन नंबर से आवेदन हो जाएगा। तो ज़्यादातर जो आयोग हैं इस समय ओटीआर सिस्टम जो है लागू कर रहे हैं। तो साथियों, और एक इसके साथ और एक अपडेट है Bihar Shikshak Bharti से संबंधित, जो O M R, O M R जिस पर जो इसका शेड्यूल है ओ एम आर का, वो बीपीएससी आयोग की जो है बीपीएससी जो आयोग है उसकी वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। आप सभी को देख लेना है, क्योंकि इसमें जो है चार विकल्प नहीं है, पांच विकल्प दिए गए हैं। यानी जो यूपी या अदर स्टेट में एग्ज़ाम्स होते हैं उसमें चार विकल्प ओ एम आर सीट में दिए होते हैं, लेकिन बीपीएससी ने पांच विकल्प दिए हैं। और जो भी आमूलचूल परिवर्तन किए हैं आप वहां पर जाकर देख सकते हैं, क्योंकि इसमें जो ये शिक्षक भर्ती है इसमें बिहार जो छात्रों के अलावा अदर स्टेट के छात्रों को भी मौका दिया गया है, इसलिए आपको अवश्य देख लेना चाहिए। तो ये जो है अपडेट्स थी Bihar Shikshak Bharti से संबंधित। साथियों, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर देना और साथ ही चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जो भी latest update होती है आप सभी को हमारे द्वारा उपलब्ध कराई जाती है। चलिए फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।